हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि गेंदे के कटिंग आप किस तरह से लगाओगे। दोस्तों दोस्तों हम लोग प्लांट्स लगाते हैं, पर हमारा क्या है कि अब ये देखिए अगस्त का मंथ मतलब चालू हो गया है और अगस्त के मंथ में आप इस प्लांट्स को कटिंग द्वारा किस तरह से लगाओगे, सो मैं आपको अपनी वीडियो पर आज बताऊंगी। दोस्तों आप देख सकते हो कि ये हमारी जो लिव हैं, इनकी लिव देखिए ये कितने अच्छे और कितने सुंदर से ये तैयार हैं। लेकिन यही प्लांट्स का हम आपको कट कर कर दिखाऊंगी और लगा कर कि कटिंग से कैसे पौधे लगाना चाहिए। दोस्तों हम लोग तो कट कर कर नहीं लगाते क्योंकि कटिंग करने से हम लोग सोचते हैं कि हमारा प्लांट्स ख़राब हो जाती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों ये जो हमारा प्लांट्स है, जो हम ऊपर से इसका ट्विनिंग करते हैं, उसी तरह से हम प्लांट्स को थोड़ा नीचे कर कर ट्विनिंग अगर कर देते हैं तो इससे हमारा प्लांट दुगना ग्रोथ करेगी। और किस तरह से ग्रोथ करेगी, क्योंकि हम प्लांट्स को लगाते हैं और इसको ग्रोथ करने के लिए हम लोग कुछ ऐसा ट्रिक अपनाते हैं जिससे हमारा प्लांट्स अच्छा हरा और घना हो जाए। क्योंकि देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर छोटे गमले में मैंने पौधे को लगाई हूँ और आप देख सकते हो कि हमारा प्लांट्स कितने हरे भरे और घने रूप से हो हुए हैं। इस घने रूप से और भी हम लोग सोच रहे हैं कि मैंने इस तरह से अगर पौधा लगाती हूँ तो इसको आपको करना क्या है, किस तरह से लगाना है जिससे हमारा यदि इसमें दस रूट हैं तो हम इससे बीस रूट को तैयार करें। तो कैसे तैयार करना है दोस्तों, तो सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि ये गेंदे का पौधा है, इस गेंदे का पौधा का कटिंग कैसे लगाया जाता है। दोस्तों हम लोग तो हर पौधे का कटिंग लगाते हैं, लेकिन हम आपको गेंदे का प्लांट्स का भी कटिंग लगाकर बताती हूँ, क्योंकि इसकी पत्ती भी बहुत ही काम का चीज़ है और इसकी पत्तियाँ से आप कई सारी बीमारियों को भी दूर भगा सकते हो। तो क्या बीमारी है दोस्तों, जैसे कि हमारे पैरों में कई दिन से खुजली हो रही है या एक्जिमा जैसा है या घाव है, घाव हमारे भर नहीं रहे हैं, उस चीज़ को आपको करना क्या है, इस तरह की इनकी पत्तियां को ले लेना है और इनकी पत्तियां को लेने के बाद दोस्तों उसको कूट कर उनकी रस को आप वहाँ पर लगाएं। जैसे कि आप तेल से मालिश करते हैं उसी तरह से हमारा तेल से उस जहाँ नोचनी है या आपके ये जो हमारे घाव नहीं भर रही है उस स्थान पर आपको लगाना है। तो इसको लगाना है, कैसे लगा लगाना है सो तो मैं आपको बताई हूँ दोस्तों, और नहीं तो इसको पीस कर आप जिस तरह से आप मेहंदी रचती हो, उस तरह से आप पत्ती वाले मेहंदी उसी तरह से इसको आप लगा सकते हो। ये बहुत ही बढ़िया बेहतरीन तरीका है आपके घर में घाव या नोचनी या किसी तरह के फंगिसाइड पैरों है या हाथ में है, उनको दूर भगाने को। तो चलिए हम आपको कट कर कर दिखाते हैं। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो देखिए, ये हमारे हाथ में क्या है, कटर। इसको हम लोग कटर बोलते हैं। और ये देखिए हमारे इसमें चीतियाँ बनी हुई है। इस चीतियाँ को बनने से आपको कैसे कट करना होगा सो मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि इसमें कटिंग में हमारा जो चीतियाँ है वो भी एक एलिमेंट्स है। इसको पौधे पर काटते हैं, इसमें ना तो रूटिंग हार्मोन का ज़रूरत पड़ती है और ना ही एलोवेरा जेल का। तो हम आपको दिखाते हैं कट कर कर। तो देखिए, मैंने यहाँ पर से इस तरह से कट कर कर यहाँ पर निकाल ले रही हूँ, क्योंकि जब हम पौधे को कटिंग करते हैं तो हमारा प्लांट्स बहुत ही बढ़िया और अच्छी तरह से घने होते हैं। अगर हम इसका कट नहीं करते हैं तो ये हमारा प्लांट्स वैसा ही का वैसा ही रह जाती है। तो मैंने देखिए यहाँ पर कितनी सारे प्लांट्स को मैंने काट ले रही हूँ, कटिंग को मैंने काट ले रही हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हो कि हमारा प्लांट्स अब कितने बड़े थे और कितने ये छोटे हैं, लेकिन यही चीज़ हम आपको बताते हैं कि मैंने यहाँ पर से तो कट कर ली है। अब यहाँ से कट करने के बाद क्या होता है कि मैंने एक कट किया है यहाँ से, लेकिन इनके ब्रांच देखिए यहाँ से यहाँ से इनकी छोटे छोटे तनाएँ हैं जो यहाँ से, मतलब कि हम एक टहनिया अगर काटते हैं तो इससे हमारा पौधे का चार टहनियाँ होती है और ये बढ़ती है। तो इसी तरह से हम कटिंग लगाते हैं। तो अब इसको करना क्या है, सबसे पहले हम ये कटिंग जो काटे हैं दोस्तों, इसको इस तरह से हमारा पत्तियाँ को निकाल लेनी है। तो कैसे निकालना है, तो देखिए मैंने एक एक कर कर बताती हूँ आपको। इस तरह से हमारे छोटे ब्रांच हैं जो मैंने यहाँ पर इस तरह से कट लगा दे रही हूँ, क्योंकि ये हमारा प्लांट लगने में बहुत ही आसान हो जाए। देखिए मैंने यहाँ पर फ्रेश से इस टहनिया को अच्छी तरह से फ्रेश कर दिया है कि ये अच्छी तरह से इनका कटिंग तैयार हो। दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे थे कि कटिंग लगाने के बारे में, तो मैंने आपको कट कर कर देखिए ये मैंने पांचों यहाँ पर इस तरह से मैंने कट कर लिया है। अब इस कटिंग को लगाना है, तो कैसे लगाना है दोस्तों, जो मैं आपको आज बताती हूँ। तो सबसे पहले हम गमले में मिट्टी को इस तरह से स्वच्छ और सुंदर बनाकर रखी हूँ, क्योंकि इसमें कटिंग लगाना है। और ये हमारी मिट्टी जो है बारिश होने के कारण ये हमारी मिट्टी गिली पड़ी है, तो इस मिट्टी में आपको लगाना है। कैसे लगाना है दोस्तों, आपको कुछ ऐसा ट्रिक नहीं अपनाना है जैसे कि हम आपको दिखाते हैं कि ये हमारा रूटिंग हार्मोन है। ये रूटिंग हार्मोन से आप अपने प्लांट्स को अच्छी तरह से लगा सकते हो। तो इसको क्या करना है, सबसे पहले हम पानी में इसको भिगो लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा रूटिंग हार्मोन के लिए यहाँ पर इस तरह से हम लगा लेते हैं। लगाने के बाद आप यहाँ पर प्लांट्स को इस तरह से, यहाँ पर इस तरह से सिर्फ गड़ देना है। उसके बाद दूसरे को भी इसी तरह से आपको कर देना है। देखिए मैंने यहाँ रूटिंग हार्मोन लगाई हूँ। ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है दोस्तों और ये अच्छी तरह से लग जाती है। जैसे कि हम आपको लगाकर अभी बता रहे हैं कि इस तरह से आप अपने छत पे गेंदे का प्लांट्स गमले में अवश्य लगाएं। तो यहाँ पर देखिए मैंने पांचों प्लांट्स का यहाँ कटिंग तैयार कर दी है। अब आपको कुछ ऐसा करना नहीं है, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पर कटिंग लगा दी हूँ और लगाने के बाद आप प्लांट्स को यहाँ पर थोड़ा सा आप पानी डाल दें। जैसे कि हम यहाँ एक गिलास पानी ली है, जड़ में थोड़ा थोड़ा चारों तरफ से इस तरह से आप डाल दें। डालने के बाद दोस्तों इसको आप रख दीजिए, ये अच्छी तरह से ग्रोथ दिलाएगी। और आपके यहाँ मैंने पांच प्लांट्स लगाई हूँ तो आपका पांचों प्लांट्स आपका परफेक्ट है कि ये लग जाएगी और बहुत ही सुंदर से लगेगी। दोस्तों आप घर पे अगस्त की मंथ में आप गेंदे का कटिंग अवश्य लगाएं और ये लगने में कोई ऐसा दिक्कत नहीं होती है। ये कटिंग आपका बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो करने वाला है। दोस्तों हमारा वीडियो आपको अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।